दोस्तों, न्यूज़ व्यूज़ यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं नींद के बारे में कि आखिरकार नींद हमारी सेहत के लिए कितनी ज़रूरी है। दोस्तों, हर साल 15 मार्च को world sleep day मनाया जाता है। जानकारों का कहना है कि सात से आठ घंटे की नींद हमारी सेहत के लिए पर्याप्त है। इससे कम या फिर इससे ज़्यादा घंटे तक सोने से हमें नुकसान हो सकता है। अध्ययन बताते हैं कि ज़्यादा सोने से भी सेहत पर इसका असर पड़ता है। साल 2001 और 2008 के बीच में स्पेन में 3820 लोगों पर एक शोध किया गया और यहाँ पर 8 से 11 घंटे तक सोने वालों को कई तरह की बीमारियाँ पाई गई हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि कम नींद और 7-8 घंटे से ज़्यादा की नींद दोनों ही हमारे स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हैं। 6 से 7 घंटे से कम की नींद होने पर टाइप टू डायबिटीज़, हृदय रोग और अवसाद की बीमारी हो सकती है। वहीं 10 से 12 घंटे की नींद हो, होने पर मधुमेह, हृदय रोग, मोटापे और अल्जाइमर के साथ ही मनोरोग बढ़ने का खतरा भी हो सकता है। यदि एक पिचासी साल के व्यक्ति को 10-12 घंटे अगर वो सोता है और वह हर दिन एक घंटा अगर कम सोता है तो वह हर दिन एक घंटा तो उसे कामकाज के लिए साढ़े तीन साल का अतिरिक्त समय मिल जाएगा। एक अनुमान यह भी है कि दुनिया के दो फीसदी लोग लॉन्ग स्लीपर्स हैं, यानी कि वो 10 से 12 घंटे से भी ज़्यादा तक सोते हैं। दोस्तों, 50 साल वाले उम्र के लोगों के लिए हर रोज़ सात से आठ घंटे की नींद को पर्याप्त माना गया है। हालाँकि ये नींद अच्छी होनी चाहिए। अमेरिकन विशेषज्ञ राफेल पेलायो मानते हैं कि लंबी नींद का कारण आनुवांशिक भी हो सकता है। वहीं हम बात करें तो श्वास एवं निद्रा रोग के विशेषज्ञ डॉक्टर शुभ्रांशु का ये मानना है कि नींद पाँच चक्रों में आती है। एक सर्किल 90 से 120 मिनट तक का होता है, यानी कि हम बात करें तो यह डेढ़ घंटे से लेके दो घंटे तक का होता है। ताजगी महसूस करने के लिए हमें हर रात कम से कम तीन सर्किल गहरी नींद लेनी ज़रूरी है। गहरी नींद नहीं आती है तो लोग लंबी नींद लेने की कोशिश करने लगते हैं। ऐसे में Sleep एपनिया की समस्या भी हो सकती है। ज़्यादा लंबी नींद से मोटापा, हृदय रोग और अन्य समस्याएँ भी हो सकती हैं। अब हम आपको बताते हैं कि ज़्यादा सोने से सेहत पर क्या असर पड़ता है।
दोस्तों, Sleep research सोसाइटी के विशेषज्ञों ने 2005 में यह बताया था कि सात से आठ घंटे की नींद अगर अच्छी होती है। एसोसिएट प्रोफेसर नेओमी शाह कहते हैं कि लंबी नींद मधुमेह, हृदय रोग, मोटापा, अल्जाइमर और मनोरोग से जुड़ी हो सकती है। वहीं एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी और Phoenix VA health care system के शोधकर्ता शॉन यंगेस्टेड के अनुसार लंबी नींद क्यों आती है, यह अध्ययन का विषय है। 10 से 12 घंटे सोने से सेहत पर असर पड़ता है। वहीं हम बात करें तो American Academy of Sleep Medicine के मुताबिक 10 से 12 घंटे सोने वालों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से इनकार नहीं किया जा सकता है। यानी कि अगर कोई व्यक्ति 10 से 12 घंटे से भी ज़्यादा समय तक सोता है तो यह माना जा सकता है कि वो बीमार है और उसके अंदर कई तरह की बीमारियाँ घर कर सकती हैं। मनुष्य की लाइफ पर भी इसका असर पड़ता है। अगर इस पूरे जानकारी के अगर हम सारांश पर जाएँ तो कुल मिलाकर कहने का निष्कर्ष यही निकलेगा कि सात से आठ घंटे की अच्छी नींद हमारी सेहत के लिए पर्याप्त है। अगर हम इससे कम सो पाते हैं या इससे कम नींद लेते हैं या फिर सात आठ घंटे से ज़्यादा की नींद हम लेते हैं तो ये दोनों ही वजह हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती हैं और कई तरह की बीमारियों को बढ़ावा भी दे सकती हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे कृपया करके शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करके भी हमें बताएँ कि वीडियो आपको कैसा लगा। आप अपने सुझाव भी हमें दे सकते हैं। धन्यवाद।